हेलो, नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज मैं आपको बाइजेंटाइन कला के बारे में बताऊंगा, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और अक्सर एग्जामों में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आइए दोस्तों हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। बाइजेंटाइन कला, Byzantine art. बाइजेंटाइन कला की कौन सी विधा सबसे अधिक प्रसिद्ध है? मणिकुट्टिम, मोजाइक। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अक्सर एग्जामों में पूछा जाता है। यहाँ पे एक चित्र है दोस्तों, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट चित्र है। ये बाइजेंटाइन कला का ये उदाहरण है। क्राइस्ट पेंटोक्रेटर की छवि है ये। हगिया सोफिया इस्तांबुल में ये है। बाइजेंटाइन युग में आकृति विरोधी शासक कौन थे? लियो तृतीय तथा याजिद द्वितीय ये आकृति विरोधी शासक थे। इस शासक ने बाइजेंटाइन चित्रकला और मूर्तिकला का बनाना रोक दिया था। लियो तृतीय ने इन्होंने रोक दिया था। कला में आकृतियों के चित्रण का निषेध किया गया बाइजेंटाइन कला में। बाइजेंटाइन कला में आकृति विरोधी प्रवृत्ति कब से कब तक चली? 726 से 843 ईस्वी तक चली। बाइजेंटाइन कला का प्रथम स्वर्णिम स्वर्णिम युग किस सम्राट का है? जस्टिनियन। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। ईसाई प्रार्थना गृहों की वेदी पर कौन सी आकृति अधिकांश स्थापित की जाती है? ईसा की सूली। बाइजेंटाइन प्रार्थना गृहों का पूर्ण विकास किस रूप में हुआ था? हुआ था? क्रॉस आधारित भू भूविन्यास। बाइजेंटाइन मूर्ति शिल्प पर किस शैली का विशेष प्रभाव है? हेलेनिस्टिक का। रोम की लुप्त होती हुई सभ्यता में से किस धर्म का प्रादुर्भाव हुआ? ईसाई धर्म का। प्रतिमाकृतियां आइकन्स का संबंध विशेष रूप से किससे है? काष्ठ तथा हाथी दांत फलकों से। बाइजेंटाइन अलंकरणों में सबसे अधिक अमूर्त सजावट किससे की गई है? कूफी लिपि से। सम्राट जस्टिनियन द्वारा रेवेन्ना के साइन वाइटेल चर्च में मणिकुट्टिम का कार्य कब से कब तक कराया गया? 546 से 548 ईस्वी के मध्य। ईसाई धर्म में मयूर किसका प्रतीक है? ईसा मसीह के अमरत्व का। कारोलिंजियन पुनरुत्थान जिससे सम, किससे संबंधित है? पुस्तक चित्रण से।
इटैलो क्रीटन शैली कहाँ उत्पन्न हुई? क्रीट में। बाइजेंटाइन कला की विशेषता है मोजाइक भित्ति चित्रण, काफी इंपॉर्टेंट है ये। सेंट बसील का गिरजाघर कहाँ स्थित है? मास्को, रूस में। बाइजेंटाइन कला में पीला रंग प्रतीक है स्वर्ग का, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और कई बार एग्जामों में आ चुका है। बाइजेंटाइन कला में मणिकुट्टिम कार्य की चरम उन्नति किस चर्च में हुई? सान सान वाइटेल चर्च में। बाइजेंटाइन कला की श्रेष्ठ दूसरी बड़ी इमारत है हेगिया सोफिया गिरजा इस्तांबुल में है। मणिकुट्टिम पद्धति में किस वस्तु का प्रयोग किया जाता है? संगमरमर के टुकड़े का। संगमरमर के अलावा कांच के रंगीन टुकड़ों की चित्रकारी किस कला में प्राप्त होती है? बाइजेंटाइन कला में। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। बाइजेंटाइन कलाकारों के द्वारा निम्न में से किस प्रकार की विषय वस्तु चित्र हेतु चुनी गई? धार्मिक। बाइजेंटाइन कला में छतों और दीवारों के दीवारों को किस विधि से अलंकृत किया गया? मणिकुट्टिम विधि से। तो दोस्तों, इस तरह से हमने बाइजेंटाइन कला से संबंधित इसमें जो भी चीज़ें हैं उसे आपको बताया है। तो दोस्तों, यदि हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। हमारे यूट्यूब चैनल पर कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है। दोस्तों, इसी प्रकार से विजुअल आर्ट से संबंधित इंपॉर्टेंट वीडियो मैं आप लोग के लिए लाता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों।